यूपी में लगातार बढ़ रही क्राइम की घटनाय रुकने का नाम नहीं रही हत्यारे हत्या कर असानी से फरार हो जाते हैं जिससे यूपी की जनता सहमी और डरी हुई नजर आ रही है ऐसी ही एक घटना बुलन शहर से आ रही है यहां एक व्यक्ति पर ताबर तोड़ गोल और ऑष्यारे मोन के फरार हो गई जानकारे के इनुसार बुलन शहर में दुकान बं कर घर जा रही जन सेवा केंदर के संचालक की रंजिशन ताबर तोड़ गोल्या बर्सा कर हत्या कर दी और हत्यारे घटना को अंजाम देकर मोंके से फरार हो गई ये तस्वीर है बुलन शहर के खुर्जा में रहने वाले युवक मोहमद साथ की जिसके शरीर पर लगे आठ गोलियों के निशान इस बात की गवाही दे रहे हैं कि खुर्जा में ताबर तोर गोलिया बरसा कर किस तरह से हत्यारों ने हत्या की वारदात को अंजाम दिया है दरसल मोहमद साथ खुर्जा में ही जन सेवा केंदर चलाता है और मंगलवार की रात को दुकान बंद कर रोजाना की तरह स्कूटी पर सवार होकर अपने घर जा रहा था कि घात लगाए अहमलावरों ने रंजिशन ताबर्त और गोलिया बर्सा कर महुम्मद साथ की हत्या कर दी और बेखोफ हो हत्यारे फरार हो गई वारदात से इलाके में गुसाए लोगों ने जाम लगा कर परदर्शन किया मगर मोके पर पहुचे पुलिस अधिकारियों ने गुसाए लोगों को शांत कर हत्यारों की गिरफतारी का आश्वासन दिया है बुलन शहर की SSP की माने तो पुलिस को हत्याकान से जुड़े कई सुराग मिले है अब शिगर ही हत्यारों को गिरफतारी कर हत्याकान का खुलासा किया जाएगा फिलाल मामले की जाच की जा रही है है और बंदे यह पाच लोगे है और पुलिस को इसपैस्टर के तो पुलिस बालों के जाएगा कुलि उनके आरे लगे की चार गॉल्माले को बाली का ओनाना का एक तर सामने स्याँ प्रस ही है कि ती क्यों परक्य भाड़ी ने के लिग निया जाएगा पुरानी रंजिस है लेकिन अभी इस लेवल पे इस अस्तर पे फाईयार भी नहीं दर्ज हुई है अभी किस अभीह मारेगें कितनी गोली मारेगें कुछ इस पार मिंद़ भीपो है फिलाल पोस्तमार्टम एपकल कितनी गोलिया लगी है और महत कॉन सुसुना मिली है अभी है तीम अभी तो के गिरवतारी के लिए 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 और हम प्रयास कर रहे है कि चॉबरेश गंटेम को गिर सब्सक्राइब करें लाइट पाने के लिए बाल इकन को फिक तर हमारे चैनल को लाइख शेर और सब्सक्राइब करें हैंने बाद